शिक्षित हैं हम तो समझदार भी बने। Pt Shriram Sharma Acharya. पुस्तक का नाम विज्ञान को शैतान बनने से रोकें। विज्ञान की प्रगति इस युग की एक बड़ी उपलब्धि है। उसने मनुष्य जाति को उज्जवल भविष्य के लिए अधिकाधिक सुख संवर्धन के लिए कुछ करने का नया उत्साह दिया है। परंतु विचारणीय तथ्य यह है कि तात्कालिक लाभ में अंधे होकर हम भविष्य को घोर अंधकार में बनाने के लिए आतुर हो रहे हैं। आज का मनुष्य उस कगार पर आ गया है जिससे आगे बढ़ने पर सर्वनाश ही सुनिश्चित है। प्रस्तुत पुस्तक के माध्यम से हम समझ पाएँगे कि किस प्रकार प्रगति और प्रकृति में संतुलन बनाया जा सकता है और विज्ञान को शैतान बनने से रोका जा सकता है। पुस्तक के कुछ सद्वाक्य। हर वस्तु एक दूसरे के साथ घनिष्ठतापूर्वक जुड़ी हुई है। सृष्टि संतुलन विज्ञान को इकोलॉजी शब्द के अंतर्गत लिया जाता है। सृष्टि क्रम की सुव्यवस्था इंटरडिपेंडेंस, लिमिटेशन और कॉम्प्लेक्सिटी पर निर्भर है। प्राणी सृजन कितना ही क्यों न करे, पर दौड़ में मृत्यु को जीत नहीं सकता। हम सब एक ऐसी नाव पर सवार हैं जिसके डूबने उतारने का परिणाम सभी को समान रूप से भुगतना पड़ेगा। हमारे पुरुषार्थ की अपनी महत्ता है, पर ब्रह्मांडीय हलचलें भी हमें काम विवश और बाध्य नहीं करती। पुस्तक के मुख्य बिंदु। मनुष्य पूरी तरह मशीन न बने। सांस मत लो, इस हवा में जहर है। रोगों की जड़ें काटी जाएँ, पत्ते नहीं। धरती को मार डालने का कुचक्र। अनियंत्रित प्रगति अर्थात महामरण की तैयारी।